हेलो दोस्तों, राम राम सभी को। मैं Rajasthani Dibha आप सभी का मेरे चैनल पे स्वागत करती हूँ। और आज मैं एक वीडियो लेके आई हूँ जो एक ब्लाउज़ का वीडियो है। आप सभी बहनों की बहुत ही ज़्यादा डिमांड थी कि आप इस ब्लाउज़ का एक वीडियो बनाओ। वैसे तो मैंने gota pti के मेरे जितने भी ब्लाउज़ थे उनका वीडियो मैं बना चुकी हूँ, जो gota pti work वाले मार्केट से लाए हुए ब्लाउज और जो gota pti work अपने घर में ही जो करती हैं वो ब्लाउज, उन ब्लाउजों के साथ मैंने इस ब्लाउज का भी वीडियो शॉर्टली बनाया था, बट किसी ने देखा नहीं। और जो मेरे नए व्यूवर्स हैं उन्होंने इस ब्लाउज़ के बारे में बहुत ही ज़्यादा डिमांड कर रखी थी, तो मैं इसका वीडियो लेके आई हूँ कि ये कैसा क्या ब्लाउज है, कैसे कैसे तैयार किया है और कैसा क्या है, यह दिखता ही अलग से है। तो जो जिस डांस वीडियो में मैंने यह जो पहन रखी थी, पहले बात तो इसको ब्लाउज नहीं बोलते हैं, अलग-अलग इस जगह में इसको अलग-अलग भाषा में कई जगह इसको कांचली बोलते हैं और कई जगह इसको आंगी भी बोलते हैं, जो भी जहाँ जो भी बोलते हैं उसी के अकॉर्डिंग। तो पहली बात तो ये कांचली है, ब्लाउज नहीं है ये। दूसरी बात बोलते हैं दीदी कहाँ से बनवाया है या कहाँ से परचेज किया है, ये बात सबसे ज़्यादा बोलते हैं। तो मैं इस ब्लाउज कांचली के बारे में आपको बता दूं कि यह ना तो किसी ब्यूटिक से बनवाई हुई है, ना ही किसी टेलर से तैयार करवाई हुई है। यह अपनी जो हमारी मेरी जो गांव की सिस्टर है उनको तो पता है, पहले की औरतें ये कांचली पहनती थी और ये कांचलियाँ वो सिलती भी हैं आज भी। अगर कोई हम इच्छुक होते हैं बनवाने के लिए तो अपने घर में आस पड़ोस में मिल जाती हैं, जो भी अपनी चाची ताई मम्मी नानी है। तो ये मेरी जो कांचली है मैं ना तो किसी टेलर से बनवाई है ना किसी ब्यूटिक से बनवाई है, अपने ही घर में जैसे किसी को बनानी आती है बुजुर्ग महिला को, उसी से मेरे नाप की बनवाई है मैंने। फिर इसमें जो ये है ना, ये पहले तो स्केच कर लिया पेंसिल से, ये बेल बना ली जैसे ये फ्लावर, और फिर ऐसे ये पत्ती डाल दी। पास से देखो आप, ये पत्ती डाली हुई है। उसके बाद में ये लाइन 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 सी जो लगाई है इसको दोहरे बोलते हैं। फिर ये दोहरे इसमें डाले हुए हैं। तो ऐसे करके ये आंगी तैयार की हुई है। ना तो ये कोई कॉस्टली है न, ना ही वो है कि भाई कहाँ से परचेज किया। फिर देखो इसको मैं मार्केट से लाके बाजू पे देखो ये ये लगा दिया है, इसका थोड़ा अलग सा लुक हो जाए उसके लिए। तो ये घर में ही सिलवाई हुई है और घर में ही इस पे जो gota pti work है वो बनवाया हुआ है। तो ऐसे कपड़े हम अगर पहनना चाहते हैं, जिसका लुक भी हमें सबसे अलग करता हो, थोड़ा सुंदर लगे, बहुत ही अच्छा और थोड़ा वो पुराने ज़माने वाला न्यू अपना कॉम्बिनेशन मिला करके अच्छा एक गॉर्जियस लुक हम दे सकते हैं अपने कपड़ों को बिना किसी ज़्यादा पैसे के। वो नहीं है भाई, बहुत ज़्यादा पैसे खर्च होते हैं, बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली है तो वो बात बिल्कुल भी नहीं है। और हमारे घर में नहीं तो हमारे आसपास में औरतें ऐसी बना देती हैं, आराम से बना देती हैं। हमें वो भी नहीं है भाई कोई ब्यूटिक वाला ढूंढना पड़ेगा या टेलर, वो तो अपने नाप की हम बनवा सकते हैं। और ये एकदम वो ही, वो नहीं है कि ब्लाउज कांचली, ये पूरी की पूरी ये देखो कांचली है, इसकी पीछे की लेस वैसी है जो अपनी पुरानी दादी नानी पहना करती थी। और ये पेपर लगाया हुआ है कि जब ये वर्क होता है तो ये वर्क बहुत ही मतलब बहुत ही बारीकी से किया जाता है तो ये ऐसे कपड़े पे होता नहीं है। तो इसके नीचे पेपर दिया हुआ है जिसे ये वर्क इजीली बन जाता है। फिर एक सवाल आएगा अगेन तो मैं उसी का भी यहीं पे ही जवाब दे देती हूँ कि दीदी ये वेलवेट है या सिंपल है या सिल्की है? तो ये मेरा ना तो ये वेलवेट है ना सिल्की है, मेरा ये तो ऐसे ही सूती कपड़ा पे बनवाई हुई है। आप चाहो तो वेलवेट पे भी बनवा सकते हो और सिल्की पे भी बनवा सकते हो, जो चाहे उस पे बनवा सकते हो। बट सिल्क या वेलवेट पे बनवाओ तो उसको तो हस्ता लगाकर सिलवाना, जिससे वो वर्क इजीली हो जाता है। तो बहुत ही प्रकार के कपड़े आ रहे हैं मार्केट में, बहुत ही प्रकार के कपड़े आ रहे हैं मार्केट में। आप जैसा चाहो वेलवेट, सिल्की, सिंपल, सूती, कॉटन, उस पर ये वर्क करवा सकते हो और इजीली खुद भी कर लेती हैं। कुछ तो ऐसी होती हैं आराम से, तो ना तो ये कॉस्टली है और हमारा बहुत ही अच्छा एक लुक तैयार हो जाता है, अलग सा सबको दिखता है। तो ये था वो कांचली ब्लाउज आंगी, आप जो भी बोलो, बार बार बोल रहे थे। वैसे मैंने बहुत सारे ब्लाउजों के वीडियो डाल रखी हैं, तो आप प्लीज़ सारे वीडियो चेक करें, उसमें आपको सब अलग अलग मार्केट से लिए हुए, घर पे तैयार किए हुए सारे सारे के सारे वीडियो मिल जाएंगे। आप एक ही कमेंट करते हो इसका लाओ इसका लाओ वीडियो, लगभग मैंने ब्लाउजों का वीडियो डाल रखा है, तो आप मेरे चैनल पे सारे वीडियो देख सकते हो। और ना लहंगा ब्लाउज जितने भी हैं। और बहुत ही ज़्यादा सवाल था इसके बारे में, तो मैंने ये भी आज आपको बता दिया है कि कैसे क्या तैयार किया हुआ है। मेरे आपको वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो आप इनको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मेरे चैनल पे आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें, जब भी मैं वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। और आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो कि कौन से गाने पे डांस चाहिए, किस प्रकार के ब्लाउज हैं, ओढ़ना है उसके बारे में, तो मैं आपको वीडियो बनाने की आपके लिए पूरी कोशिश करूँगी। Thank you so much friend.